शेयर ट्रेडिंग अकाउंट रहेंगे सेफा साइबर सिक्योरिटी के लिए फ्रेमवर्क लाएगा एसईबी। एक विशेष संवाददाता, मुंबई सेबी शेयर ब्रोकर्स के लिए साइबर सिक्योरिटी नियम लाने की तैयारी में है, ताकि निवेशकों के शेयर ट्रेडिंग अकाउंट को लेकर होने वाले साइबर फ्रॉड, डेटा लीक और ट्रेडिंग अकाउंट की हैकिंग के जोखिम की आशंका कम हो सके। पिछले कई महीनों से निवेशकों के शेयर ट्रेडिंग अकाउंट हैक होने, उनके ईमेल का कंट्रोल किसी और के पास भी चले जाने की घटनाएं लगातार बढ़ रही थी। ऐसे में जब निवेशक शेयर ब्रोकर को शिकायत करता था तो उसके पास भी इसे रोकने का कोई सिस्टम नहीं होने से निवेशक खुद को साइबर फ्रॉड के सामने हताश पाता था। इन्वेस्टर सेफ्टी होगी पुख्ता। Association of national exchanges members of India के प्रेसिडेंट कमलेश शाह ने कहा कि साइबर सुरक्षा को लेकर तैयार किए जा रहे फ्रेमवर्क का मकसद शेयर ब्रोकर के साथ साथ उनके ग्राहकों के हितों की रक्षा करना है। ऐप बावन हफ्तों के रिकॉर्ड स्तर को छूकर सेंसेक्स 108 अंक की बढ़त के साथ हुआ बंद। अब सेबी ने साइबर सिक्योरिटी फ्रेमवर्क सेंसेक्स 107.73 अंक की बढ़त बनाने के लिए एक पैनल बनाया है। इसमें के साथ इकसठ हज़ार नौ सौ अस्सी दशमलव सात दो अंक पर बंद मेंबर्स ऑफ इंडिया एनएमआई के बासठ हज़ार बावन दशमलव पाँच सात अंक तक चढ़ गया था। पीटीआई शेयर बाजार बुधवार को बढ़त में रहे। मुंबई घरेलू हुआ कारोबार के दौरान सेंसेक्स एक समय बावन सप्ताह के उच्च स्तर, निफ्टी मामूली छह दशमलव दो पाँच अंक की तेजी के मार्केट रेगुलेटर, स्टॉक एक्सचेंजों और एसोसिएशन ऑफ नेशनल एक्सचेंजेस प्रतिनिधि शामिल हैं। सात अठारह हज़ार चार सौ नौ दशमलव छह पाँच अंक पर बंद हुआ। सेंसेक्स के शेयरों में Kotak Mahindra bank, Hindustan Unilever, doctor Reddy's, HDFC bank, Bharti Airtel, HDFC आदि प्रमुख रूप से लाभ में रहे। दूसरी तरफ बजाज फाइनेंस, टाटा स्टील और इंडसइंड बैंक समेत अन्य नुकसान में रहे।